हेलो गाईज, माई नेम इस विश्वराज पूरीद, यू आर वाचिंग मी अन्माई यूटूब चैनल में बात आई आज के रेसिपी की आज मैं बनाने चारो क्यूमन, कोरियंडर, पाउडर हर बार मैं कुछ अलग रेसिपीस बनाता हूँ, और मैं बहुत बार मेरी मम्मी के साथ ये रेसिपीस डिसकस भी करता हूँ, कि नेक्स रेसिपी में क्या बनने वाला हूँ, और मुझे वो कुछ टिप्स भी देती है, कि इस रेसिपी में थोड़ा कुछ ये, चेंज करने से य ज़्यादा प्रेजेंटेबल भले ही वह एक होंग कोख है पर जब उनकी कभी-कभी छोटी से छोटी टिप लेने से भी मेरी खिर्स है कोई अच्छी रेसिपी और ज्यादा अच्छी बन जाती है और लोगों को पसंद भी आती है तो आज मैं चो रेसिपी बनाने जा रहा हू वह है क्यूमन कोरियंडर पावडर और हाँ मैं इस चीज को प्रॉपर साइट कर देता हूँ कि इस रेसिपी में स्पेशली मेरी मम्मी ने मेरे को काफी जादा मदद की है तो चलिए विदाउन टेकिंग अड़ी मोर टाइम ये रेसिपी बनाना शुरू करते है सबस्वेल हम लोग धनिया लेगे फिर हम उसके अंदरी ब्लैक पेपर और फैनल सीट्स मिस जो वरिया लियोती है वो एड़ करेगे और लास्ट में हम लोग जीरा एड़ करेगे इसलिए सब स्पाइसीज को मच्छे से मिक्स कर रहे है इसलिए सब पे इक्वल अमाउंट ऑफ हीट लगे क्योंकि हम इसको ओवन में रोस्ट कर रहे है बेकिंग ट्रे बे मैंने इसको डाइरेक्ट फ्लैट कर दिया है प्रॉपर पर विल्वन में मैंने उसको रोस्ट किया है रोस्ट करने के बाद उसको फ्लैट करके थोड़ा ठंडा होने दीजिए अब देख सकते हैं कि रोस्ट करने के बाद इसका कलर थोड़ा ब्राइट हो गया है अब इसको simply grind करेगे इसको कवर करके अच्छे से ग्राइंड करना है और आपका क्यूमन कोरियंडर पाउडर रेडी हो चुका है आप इसको ग्राइंड करके एर टाइट कंटेनर में स्टोर कीजिए इसलिए आप इसको लंबे समय तक यूज़ कर पाए सो गाइस हमारा क्यूमन कोरियंडर पाउडर रेडी हो चुका है सबसे पहली मिस्टेक जो लोग घर पे ये पाउडर बनाते वक्त या फिर कहोगा पाउडर मसाला बनाते वक्त करते हैं कि सारे मसाले को एक साथ लेके उसको ड्राइर रोस्ट करके पीश देते नहीं क्यूमन कोरियंडर पाउडर का मतलब सिफ क्यूमन और कोरियंडर येकल रेशियोस उर फिसको मिक्शर में ग्राइंड करना नहीं होता है कोई भी मसाला होता है उसमें एक fragrance होनी चाहिए इसाथ ही में उसमें एक spiciness होनी चाहिए Black pepper spiciness systems 측us जो वर्याली यह fenn Subaru seeds वो एक fragrance फ्रेग्ण स्मीर आड़ करेगी ऑर k humming coriander powder एक main base रहेंगे हमारे मसाले का इस same quantities में आप मसाले को proper measurement करके use कीजिये आप खुद याद करोगे कि मार्केट से बेस्ट रेसिपी तो मुझे विश्वरवाज के यूटूब चैनल में मिल गई है पर हाँ जाने से पहले सबसे इंपोर्टन चीज कोई भी मसाला मेनाओ इंग्रिडियंट्स को ड्राय रोस्ट करना काफी ज़्यादा इंपोर्टन रहता है चाहे आप ओवन में करो चाहे आप पैन में करो अगर आप ज़्यादा क्वांटिटी में बना रहे हो तब घड़ाय में भी कर सकते हो पर dry roast करने से उसकी shelf life increase हो जाती है और उसके अंदर एक dryness आने से वो powder का जो crush होता है न वो और भी जादा अच्छे से होता है without taking any more time आज का वीडियो में यहीं पर पूरा करता हूँ I hope कि आपको यह recipe वीडियो अच्छा लगा होगा मिलता हूँ मैं आपसे फिर किसे ऐसे नई recipe वीडियो में with some exciting recipe मेरा main aim है कैसी कुछ simple recipes और कुछ complex recipes आपको बताते रहो जिसे आप खुश हो वो same चीज आप घर पर enjoy करें और मेरी चनल को subscribe करें अब तक के लिए आए take care, स्वस्त रहो, मस्त रहो